शादी में क्यों लिये जाते हैं साथ फेरे क्या है इसका महत्त नमश्कार मैं हूं सिम्रन और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल विवा संसकार भी हिंदु धर्म के 16 संसकारों में से एक है शादी वह पविक्त्र बंदन है जो दो लोगों को जोडने के साथ साथ दो परिवारों को भी जोडता है हिंदु शादियों में विवा से जुड़ी कई रस्में निभाई जाती हैं जिसमें साथ फेरों भी शम्रों है साथ फेरे के बिना हिंदु विवा अधूरा माना जाता है सनातन धर में विवा के दौरान लिये जाने वाले साथ पेरों का संबंध साथ जन्मों के बंधन से होता है शादी के दौरान अगनी को साक्षी मान कर दुला दुलन साथ पेरे लेते हैं और साथ जन्मों तक साथ निभाने का वादा भी करते हैं यह शादी का सबसे एहम और महत्वपून हिस्सा माना जाता है। इसके बाद दूला-दूलन मन और आत्मा से पती-पत्री के रिष्टे में बंग जाती है। जोकिशी और धाल्मी पृष्टिस से साथ अंक को शुब और महत्वपून माना जाता है और इसका प्रियोग कई शुबकारियों में भी किया जाता है। जैसे साथ सुर, इंद्रधनुष के साथ रंग, साथ तारे, साथ महासागर, साथ बुद्धिमान पूरुष, साथ दिन, साथ चक्र, मनुष्य की साथ गतिविदियां आदी। इस अंक की पवित्रता और शुब्ता के कारण, विवा के समय साथ पेरे और साथ वचन लेने की परंपरा है। बता दें कि जब दो लोग शादी करने के लिए एक दूसरे को जानते हैं, तो उनके साथ साथ उनके परिवारों के बीच भी संबंध बंधने लगता है। शादी में दूला धुलन के साथ साथ उनके परिवार भी एहम भूमी का निभाते हैं। विवा संसकार हिंदु धर्म के 16 संसकारों में से एक है। शादी वे पवित्र बंधन है जो दो अजनवियों को साथ जन्मों तक के अटूड बंधन में बांग देता है। ऐसी ही अन्य जनकारी के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चानल को हम मिलेंगे आप से अगरी कहानी में तब तक के लिए धन्यवाद।